दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ने यहाँ पे खेल खेल दिया है भाई आपके साथ। मतलब अगर आप यार विंडोज़ यूज़ करते हो ना, पूरा मामला चेंज हो गया। इनकी यार नई सर्विस एग्रीमेंट आपके सामने स्क्रीन के, और यहाँ पे भाई कंप्लीटली हर एक एप्लीकेशन, ये लिस्ट वाइज आप देख रहे हो, ज़्यादातर चांस है आप सारी एप्लीकेशन कोई ना कोई तो यूज़ कर ही रहे होगे, और सब पे ये चीज़ अप्लाइड हुई है। हुआ क्या भाई, नए सर्विस एग्रीमेंट के हिसाब से भाई पूरा कंट्रोल अब माइक्रोसॉफ्ट के हाथ में, आपके डेटा का, आप जो ऐप यूज़ कर रहे हो, आपको किस तरीके से यार मतलब कि एडवर्टीजमेंट जितना भी कुछ रहता है, डायरेक्टली इन्होंने सब कुछ इनकोडेड वे में आपको यार प्रोवाइड कर दिया। आज ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी, खास करके अगर आप Windows User हो, बहुत टाइम से हो या अभी आपका आए हो, तो बिल्कुल भाई इलेवन हो टेन हो, ये दो मेजर वर्जन है अभी चल रहे हैं, इन पे ये चीजें इंप्लीमेंट कर दी गई है। थोड़ा सा शो करता हूं मैं, पूरा आपको दिखाने वाला हूं जो इन्होंने एग्रीमेंट निकाला है, कहां कहां पे किस किस ऐप पे ये लगने वाला है, तो आप पहले से ही बी प्रोटेक्टेड हो जाओ अगर लगता है तो। Let me show you. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे पूरा कंप्लीट चिट्ठा लेके आ चुके हैं। ये रहा यार, ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से पूरा एक एग्रीमेंट आता है, और हाँ ये हर एक Windows यूजर्स के लिए तो बहुत ही जरूरी है। और लिनक्स वाले इंजॉय मार सकते हैं क्योंकि जो डिटेलिंग दिखाऊंगा हैरान हो जाओगे। मतलब हाँ बहुत सारी चीजें यहाँ पे यार चेंज में हमें देखने को दिख रही है। अब देखो यहाँ सबसे पहले इसको पब्लिश तो इन्होंने जुलाई में ही कर दिया था, बट यस इंपैक्ट और इफेक्टिव ये यार अपना सितंबर से हो चुका है, मतलब अभी यार दस दिन भी नहीं हुए, बट हाँ ये चीज पूरी रेगुलेशन में आ चुकी है। यहाँ साफ साफ आपको एक एक वर्ड दिखाऊंगा कि आपका डेटा कैसे यूज होने वाला है और कौन कौन से ऐप से होगा। देखो वैसे तो यार ये पूरा एक पेज जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, क्योंकि इसको समझाने अगर मैं बैठूंगा, ये देख रहे हो कितनी सारी चीजें हैं, बट वैसे ज्यादा कुछ भी ऐसा सच नहीं है, क्योंकि ज्यादातर चीजें एप्लीकेशन के बारे में कि आप कैसे ऐप यूज करते हो। अब जैसे कि एग्जांपल की तौर पे तौर पे क्लिप चैंप आप लोग जानते हो वीडियो एडिटिंग है, तो उसके बारे में दे रखा है, वो सब चीजें हैं, तो ये सब स्किप कर सकते हैं, वरना इसको कंप्लीट मैं समझाने जाऊंगा तो रात हो जाएगी यार, इसको हटाते हैं। अब सिंपल सबसे पहले आप मेजर चीज यहाँ पे ऊपर में हाईलाइट देख सकते हो, दिस टर्म्स, ये बेसिकली टर्म्स इन्होंने बना रखी है, और ये आप यार हमेशा जैसे ही आपका यार माइक्रोसॉफ्ट की आईडी बनेगी ना, ये सारी चीजें खुद ही से एक्सेप्ट हो जाएगी, इन्होंने डायरेक्टली यहाँ पे दे रखा है। बाकी यहाँ पे देखो cover the use of those Microsoft consumer product, ये इनके प्रोडक्ट अगर आप यूज करते हो, बेसिकली भाई आप विंडोज यूज करते हो तो इनके प्रोडक्ट यूज में आ ही जाएंगे, क्योंकि आप कब तक अवॉइड करोगे, वही वाली बात है। अच्छा देखो प्रोडक्ट हो गया, वेबसाइट हो गया, सर्विसेज हो गया, listed at the end of this terms. अब ये जो टर्म्स, ये देखो यहाँ पे क्लिक here करता हूँ, ये जितनी चीजें आ रही है ना इसके अंदर ये पूरी चीजें लग रही है, मतलब हाँ आपकी जो भी डेटा शेयर होगा या जो भी चीजें इन सब जगह पे होने वाला है। मतलब आप अगर समझ लो आपने फोटोशॉप डाला, उस पर इतना इंपैक्ट नहीं है, वैसे तो थर्ड पार्टी का भी लिखा हुआ है कहीं कहीं पे, बट मेजर यार ये आप जो देख रहे हो इनके ऊपर होने वाला है। लाइक ये सब ऐप अगर आप यूज करते हो तो आपका डेटा शेयर होगा, या जो इन्होंने अपना नया डेटा कंट्रोल वाला स्कीम बना रखा है इसमें ये सब होने वाला है। अब मेजर देखोगे तो यार विंडोज 365 आपके वर्ड, एक्सेल, पीडीएफ सारी जितनी चीजें वो आ जाती है। उसके अलावा बिंग सर्च, अगर आप एज ब्राउजर यूज करते हो तो वहां बिंग ही यूज होता है, आप लोग जानते हो एज ए सर्च इंजन, तो वो वहां पे आपका ये सारा आ गया। क्लिप चैम्प जैसा मैं बता रहा था वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है इनका, नॉट जस्ट क्लिप चैम्प, आप एक एक आप बारीकी से चीजें देखोगे ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अपना कोटाना भी आ जाता है। उसके अलावा आपका यहाँ पे ये देखो देव होम इन्होंने लेटेस्ट बनाया था, वो भी यहाँ पे इंक्लूडेड है। और बहुत सारी चीजें, गाने वाने की भी ऐप है, मैप वैप, आप जितनी चीजें देख रहे हो आपके सामने लिस्टेड कर रखा है। और ये ज्यादातर सारी ही देखो, माइक्रोसॉफ्ट रिवॉर्ड आपने देखा था, सर्च इन बिंग हो गया, माइक्रोसॉफ्ट स्टार्ट भी देख रहे हो यहाँ पे, मतलब हर एक चीज, वॉलपेपर, मतलब ए टू जेड। मेरे को नहीं लगता भाई विंडोज की कुछ भी चीज यहाँ पे इन्होंने छोड़ रखी है। बेसिकली ज्यादातर जितनी एप्लीकेशन होती है इनबिल्ट वाली तो सारी ही लपेट रखी है, और बेसिकली चांस है भाई आप यूज करते हो। अब बेसिकली देख सकते हो यार यहाँ पे आप ये देखो माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट। अब माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट ऐसी चीज है जो विंडोज में आप यार करते हो लॉगिन तो आ ही जाती है, उसमें हर जगह पे वो यूज हो ही रही है, तो ये आप कब तक अवॉइड कर सकते हो। वही वाली बात है जैसा मैं बता रहा था, सब कुछ मैंडेटरी वाला काम है यहाँ पे, आप छोड़ ही नहीं सकते, वो वाला स्कीम है। कुछ कुछ चीजें जरूर, अब ये देखो फिल्म एंड टीवी क्या है, हेल्थ, ये सब तो नहीं है, बट कुछ कुछ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे थ्री सिक्सटी फाइव सर्विस है। और यहाँ पूरा लिस्ट दे रखा है, गेम्स में भी इवन, हाँ आप एक्सबॉक्स गेम पास मैंने देखा था, ये देखो एक्सबॉक्स क्लाउड गेमिंग आ गया, गेम पास आ गया, गेम पास तो मैं भी यूज कर रहा हूँ यार, उसके अंदर भी एक्सबॉक्स स्टोर भी हो गया, इनका माइक्रोसॉफ्ट स्टोर भी होगा मेरे हिसाब से, स्काइप भी है यहाँ पे, देखो Paint थ्री डी, आप ये सब ऐप यूज करते होगे मुझे लगता है। माइनक्राफ्ट गेम भी दे रखा है। अच्छा माइनक्राफ्ट का मैं थोड़ा क्लियर नहीं हूँ, ये इन्होंने पार्टनर कर रखा है, जो भी सिस्टम होगा तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे इंक्लूडेड है ये सब चीजें भी। मुझे नहीं लगता भाई इन्होंने कुछ भी मेजर ऐप छोड़े हैं, ज्यादातर सारी चीजें यहाँ पे इंक्लूड कर दी गई है। ठीक है, ये सारी सर्विसेज में ये चीज इंपैक्ट होगी, जैसा हमने ऊपर में देखा था, यहाँ पे हमने क्लिक किया था ना, तो ये सब टर्म्स अब यहाँ पे आप देख सकते हो, by providing the opportunity of subscription for using, और ये सब सर्विसेज आ गया। Microsoft make an offer to you, मतलब वही इन्होंने ऑफर आपको दे रखा है कि आप जैसे ही आप ये देखो, मैं जो बोल रहा था क्रिएटिंग अ माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट करोगे, ये इनका ऑफर है कि आपकी ये सारी चीजें एक्सेप्ट हो जाएगी। ये कैसा ऑफर है भाई, बट हाँ ये एक टिपिकल चीज भी है क्योंकि ये पर्सनल डेटा अब आपका यूज होगा। इसके अलावा देखो प्राइवेसी का यहाँ पे दे रखा है, your privacy, your privacy important for us, ठीक है, प्लीज रीड द, ये देखो ये इन्होंने एक और अलग से बना रखा है, अगर ये भी आपको मैं दोनों का लिंक दे दूंगा, ये मेजर है दोनों चीजें। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन सा डेटा किस तरीके से ये लोग कलेक्ट कर रहे हैं और कहां कहां पे यूज करने वाले हैं, सिंपल, तो ये मेजर चीज है। बाकी इसके अलावा आप इस आर्टिकल में देखोगे तो वही सब है कि आपका कौन सा कंटेंट है, कंटेंट के बारे में दे रखा है कि आप अगर उसको ऑनलाइन या एडिट या अपलोड अपलोड करते हो वो थ्रू आउट द लोगों के लिए हो जाता है, माइक्रोसॉफ्ट जिम्मेदार नहीं है, यही सब चीजें यहाँ पे लिखी हुई है। टोटली अपने हैंड्स ऑफ कर रहे हैं। और वैसे भी ये सब चीजें तो नॉर्मल है यार, ये सब चीजें आपको मिलती है। बाकी मैं इनका प्राइवेसी स्टेटमेंट आपको दिखा रहा था ना, यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे ये लोग पर्सनल डेटा we collect, यहाँ पे देख सकते हो Microsoft collect data from you, yes बिल्कुल ये डायरेक्टली लिखा है, through our interaction with you, और ये इनके प्रोडक्ट से जैसे आप इंटरेक्ट करते हो सारे प्रोडक्ट मैंने आपको बता दिए लिस्ट थे। अब देख सकते हो you providing some this data directly, कुछ डेटा तो डायरेक्टली आएंगे, कुछ ये लोग कलेक्ट करेंगे ऐप के थ्रू, और ये सब चीजें इसके बारे में लिख रखी है जो भी यहाँ पे कंप्लीट है, ये आपने चूज कर रखा है सर। इसके अलावा ये लोग यूज कैसे करते हैं, तो यूज में आप डायरेक्टली देख सकते हो एडवर्टाइज करेंगे और मार्केट टू यू, ताकि इनका ज्यादा मतलब समझ ही चुके हो आप लोग यार, डेटा जब ले रहे हैं आपसे इंटरेक्ट कर रहे हैं, आप क्या सर्च कर रहे हो बिंग पे, उसके आधार पर ऐड चला रहे हैं, तो वही सब सिस्टम है। और ये सब चीजें भी हैं कुछ like personalize our product and make recommendation हो गया, इंप्रूव और डेवलप आवर प्रोडक्ट, तो ये कुछ सिस्टम है भाई, ये कंप्लीटली इनका आप न्यू टाइप भी बोल सकते हो। और ये पूरा चेंज एक तरीके से यार अब पूरा सा, सारा कुछ सामने है आपके यार, कहाँ पे क्या डेटा जा रहा है। अवॉइड इसको हटा भी नहीं सकते हो बट छोड़ भी नहीं सकते, वही वाली बात है। तो दोस्तों ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। देखो एग्रीमेंट तो आपको साइन इन करना पड़ेगा, sign in in the sense भाई जैसे ही माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बनता है वो तो हो ही जाएगा अब आपसे। अब ये चीज समझ लो भाई, ये चीज आपको एग्री करनी है तभी आप विंडोज यूज कर पा रहे हो, क्योंकि मेरे हिसाब से यार मोस्टली मैं जितने आपको ऐप दिखा है वो ज्यादातर में से कोई ना कोई कैसे ना कैसे आपके चांस हो गए कि आप यूज कर रहे होगे। हो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट कौन नहीं यूज करता है, या फिर क्लिप चैम्प हो गया, या फिर पेंट थ्री डी, ये सब ऐप तो यार नॉर्मल है, यूज करते ही है हम लोग, तो कब तक बच पाओगे। तो वही बात है एट द एंड भाई हमें यार इसको निर्धारित रूप से एक्सेप्ट तो करना पड़ेगा और उसके बाद आगे बढ़ना पड़ेगा। बाकी हाँ, ये कुछ इन्होंने जब अच्छे से प्रोवाइड कर दी, पता चल रहा है कहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, बट ये सब कुछ इंप्लीमेंट हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। बस अब क्या है, अब तो आपको थोड़ा और पर्सनलाइज वे में ऐड मिलेगी और क्या एंजॉय करो। बाकी चलो ये कंप्लीटली जो सीन था, देखो आपके पास लिनक्स भी ऑप्शन है, बट जो चीजें अभी माइक्रोसॉफ्ट प्रोवाइड कर रहा है लाइक गेमिंग हो गया या बहुत सारे ऐसे फीचर है, वो फिर आपको कोई और Operating systems मिलेगा नहीं। तो चलो चलता है यार, आपको at the end user experience best मिलेगा, तो एड वेड वो तो अलग चीज है, बट चलो तब भी ठीक है। बाकी आगे ये कंप्लीटली ओवरऑल सीन था। बाकी अगर वीडियो पसंद है तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।